दोस्तों इंडिया और ऑस्टेलिये के बीच में सितंबर 2017 की सीरीज कुछी दिनों में सुरू होने वाली है और जो सुरू होगी 17 सितंबर से और इस सीरीज में जाने से पहले टीम इंडिया ने स्री लंगा के खिलाफ एक तरफ़ा प्रदर्शन करके ODI सीरीज को जीत लिया है और अब टीम इंडिया से ऐसी ही उम्मीद रहेगी और कुछी दिनों में टीम इंडिया का स्लेक्षन होने वाला है कि ऑस्टेलिया के खिलाफ किन प्लेयर्स को मौका दिया जाएगा तो किन प्लेयर्स का पत्ता साफ हो सकता है तो 5 साल बाद बापसी कर रहा है इस सीरीज मे जाने के लिए प्रवल दावेदार माने जा रहे हैं क्योंकि उन्होंने जितने भी अभी तक घरेलू मैचेस खेले हैं अच्छा ही परफॉर्मेंस किया है तो ही बात करें गौतम गंबीर युवरास सिंग और सुरेस रहना की तो तीनों ही लेफ्ट हैंडेट बैट्समेन ने अच्छा परफॉर्मेंस किया है अपने घरेलू सीजन्स में और 2007-2011 के वर्ल्ड कप विजेता रहे युवरास सिंग और 2011 के वर्ल्ड कप फाइनल में मैच विनिंग पारी खेलने वाले गौतम गंबीर को भी हम भूल नहीं सकते हैं तो कुछ ही दिनों मैं टीम इंडिया के सेलेक्टर्स और स्टेलियर टूर के लिए सेलेक्शन करने वाले हैं तो उन से भी सेलेक्टेड प्लेयर्स की लिस्ट सबसे पहले पाने के लिए